नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India. मैं हूं आपके साथ नेहा परिहार। रुक करेंगे उत्तराखंड की खबरों का। कृषि बिलों को वापस लेने की मांग को लेकर किसानों के बंद को उत्तराखंड में कांग्रेस ने समर्थन दिया और इस दौरान कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने राजधानी देहरादून में प्रदर्शन किया। ये प्रदर्शन कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष प्रीतम सिंह के नेतृत्व में किया गया। प्रदर्शन के दौरान पुलिस ने प्रदेश अध्यक्ष सहित कई कार्यकर्ताओं को भी गिरफ्तार किया। इतना ही नहीं, देहरादून में भारत बंद को सफल बनाने के लिए कांग्रेस कार्यकर्ता सड़कों पर निकले। वहीं महानगर अध्यक्ष लालचंद शर्मा के नेतृत्व में कांग्रेसियों ने पलटन बाजार में घूमकर व्यापारियों से सहयोग मांगा और दुकानें बंद करने की अपील की। Doon- Haridwar- Rishikesh के बीच Metro चलाने के लिए योजना तो तैयार हो गई है, लेकिन अभी सरकार की हरी झंडी मिलना बाकी है। उत्तराखंड Metro रेलवे कॉरपोरेशन के सर्वेक्षण के मुताबिक पहले चरण में ही हरिद्वार से ऋषिकेश और देहरादून में ISBT तक कुल तिहत्तर किलोमीटर लंबा Metro ट्रैक बनना है। इसका सबसे पहला स्टेशन ज्वालापुर हरिद्वार में पुल जटवाड़ा के पास बनेगा। ज्वालापुर से Metro हरिद्वार शहर के अंदरूनी हिस्सों से गुजरेगी। वहीं दूसरे चरण में नेपाली फॉर्म में एक एक्सचेंज स्टेशन बनेगा, जहां से देहरादून के लिए एक अलग लाइन शुरू होगी, जिसका दूसरा छोर देहरादून के ISBT के पास होगा। नेपाली फार्म से ISBT तक भी 41 किलोमीटर लंबा ट्रैक बनेगा, जहां कुल 10 स्टेशन बनाए जाएंगे। लालकुआं कांग्रेस के पूर्व दर्जा राज्य मंत्री एवं किसान मोर्चा के प्रदेश उपाध्यक्ष गोपाल रावत ने प्रेस वार्ता के दौरान कहा कि कांग्रेस 2022 का चुनाव पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत के नेतृत्व में लड़ेगी और सत्ता में वापसी भी करेगी। उन्होंने कहा कि कांग्रेस के पास पूर्व सीएम हरीश रावत के चेहरे के अलावा कोई भी नेता नहीं है। आगामी चुनाव में भी हरीश रावत के नेतृत्व में लड़ा जाएगा।
अभी हम उत्तराखंड पूरा भ्रमण करके आए हुए हैं, सब जगह हरीश रावत जी, हरीश रावत जी, हरीश रावत जी हो रहे हैं, कर रहे हैं। तो कैसे ये लोग कह रहे हैं कि हरीश रावत जी चेहरा नहीं होना चाहिए? हरीश रावत जी ही 2022 का मुख्य चेहरा हरीश रावत जी ही होंगे और जनता स्वीकार कर रही है। और लोग कुछ, कुछ लोग बोल रहे हैं, लेकिन ये जो, जो बोल रहे हैं, क्या इनसे ये पूछा जाए कांग्रेस के इतिहास के बारे में आप लोग जानते हैं? हरीश रावत एक राष्ट्र के महासचिव और आसाम के आपके प्रभारी हैं, पंजाब के प्रभारी है, तो इतना बड़ा कद, ये तो उत्तराखंड का भाग्य है कि जो हरीश रावत जी यहाँ पे कांग्रेस का 2022 में चेहरा बना रही है।
अभी साफ हो सकता है उत्तराखंड से।
कांग्रेस का सुपड़ा तो क्या साफ होगा, कांग्रेस खत्म समझिए यहाँ से, उत्तराखंड से। कुछ लोग भारतीय जनता पार्टी के लोग कांग्रेस के अंदर घुस आए हैं और वो लोग पार्टी को तोड़ने की तोड़ने की साजिश रच रहे हैं, तो इसलिए वो लोग हरीश रावत जी को पसंद नहीं कर रहे, क्योंकि उन्हें मालूम है कि रावत जी आएंगे तो 22 में कांग्रेस को पुनर्जीवित कर देंगे।
उधमसिंह नगर जनपद में भारत बंद का असर देखने को मिला। यहां रूद्रपुर, काशीपुर, गदरपुर, बाजपुर, किच्छा, सितारगंज, खटीमा आदि शहरों में कृषि बिल के खिलाफ एक दिन का भारत बंद सफल रहा। इसी कड़ी के चलते रुद्रपुर में भी सभी व्यापारियों के प्रतिष्ठान बंद रहे। वहीं किसी भी अप्रिय घटना को रोकने के लिए पुलिस प्रशासन भी अलर्ट दिखा। अपना उत्तराखंड में आज इतना ही। नमस्कार।